भारत क्रोना वाइरेस की दूसरी लहर का सामना कर रहा है इसके चलते कई राजों ने वीकेंड लॉक्डाउन नाइट कर्फू जैसी पाबंदिया लगाई हैं तो वहीं कई जगा पूर्ण लॉक्डाउन को लेकर विचार विमार्श चल रहा है हाला कि इसी बीच विश्व स्वास संगठन की मुख वैग्यानिक डॉक्टर स्वामिया स्वामिनाथन ने लॉक्डाउन को लेकर बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा कि इसके परणाम भयानक होंगे साथ ही उन्होंने महामारी की दूसरी लहर को नियंतरित करने में लोगों की भूमिका पर भी जोर दिया है इस दोरान उन्होंने वैक्सीन डोस को लेकर भी चर्चा की है अंग्रेजी अखबार दा इंडिन एक्स्प्रिस के मताबिख डॉक्टर स्वामिनाथन ने कहा कि तीसरी लहर के बारे में सोचने और परियाफ्त लोगों को टीका लगाए जाने तक हमें दूसरी लहर का सामना करना होगा इस महमारी में पक्का कई और लहरे भी हो सकती है डबलू एचो ने कोबिशील वैक्सीन के डोस के बीच आठ बारा हफ्तों का गया प्रतने की सला दी है इस पर स्वामिनाथन ने कहा कि फिलहाल बच्चों को वैक्सीन लगाने की सला नहीं है लेकिन हाँ दो डोस के बीच गैप को आठ से बारा हफ्ते तक बढ़ाया जा सकता है डबलू एचो की रीजनल डिरेक्टर डॉक्टर पूरम खितर पाल ने भी वैक्सीन की बात पर जोर दिया है साथ अपरेल को विश्व स्वास संगठन दिवस के मौके पर उन्होंने कहा कि संक्रमन की नई लहर पूरे छेतर में फैल रही है वैक्सीन की रफ़तार को बढ़ाये जाने के लिए प्रियास करने होंगे खास बात है कि भारत में हर रोज औसतन 26 लाग वैक्सीन डोज दिये जा रहे है इस मामले में भारत से आगे केवल अमेरिका है वहां औसतन 30 लाग डोज रोज दिये जा रहे है